विक्रम वेधा की हिंदी रीमेक की शूटिंग जून में शुरू कर सकते हैं रितिक रोशन फिल्म के लिए ले रहे हैं खास ट्रेनिग बॉलिवुड की दिगजबीनेता रितिक रोशन इस साल कई फिल्मों में नज़र आने माले हैं हाल में रितिक विक्रम वेधा की हिंदी रिमेक को लेकर सुर्खियों में च्छाय हुए थे रितिक के फिल्म में शामल होने के बाद फिल्म समीक्षक की दिल्चस्पी फिल्म के प्रती बढ़ गई है अब जानकारी सामने आ रही है कि रितिक इस फिल्म की शूटिंग जून में शुरू कर सकते हैं ये 2017 में रिलीज हुई सूपर हिट तमिल फिल्म विक्रम वेधा की हिंदी रिमेक होगी रितिक ने शुरू कर दी है फिल्म की तयारी सूत्र पी पिंगुमन की रिपोर्ट के मताबिक इस पहु प्रतिक्षित फिल्म की शूटिंग रितिक जून में शुरू कर सकते हैं एक सूत्र ने बताया रितिक फिल्म की शूटिंग जून में शुरू करने वाले हैं वो ये फिल्म में एक गैंक्स्टर की भूमिका में दिखने वाले हैं वो फिल्म में बेधा का किरदार निभाते हुए दिखेंगे जिसे फिल्म के प्रती उच्छुकता बढ़ जाती है इस भूमिका में खुद को धालने के लिए रितिक ने तयारिया शुरू कर दी है सूत्र ने आगे बताया कि फिल्म की तयारी के लिहास से रितिक के लिए मई का महीना महत्मपूर न हो सकता है इस फिल्म को रिलांस एंटर्टेइन्मेंट और नीरच पान ने मिलकर प्रड्यूस करेंगे वही पुषकर और गायतरी इस फिल्म को निर्देशित करेंगे जिन्होंने इसकी ओरिजिनल तमिल फिल्म का निर्देशिन किया था अभी फिल्म की हिंदी रिमेक का नाम तैन नहीं किया गया है अभी फिल्म प्री प्रोडक्शन स्टेज में है और फिल्म की तैयारियों को अंतिम रूप दिया जा रहा है विक्रम वेधा में आर माधवन और विजय सेतुपती को लीड रोल में देखा गया था इस फिल्म में माधवन ने एक पुलिस ओफिसर और विजय ने गैंगस्टर का किरदार निभाया था विजय एक ऐसे गैंगस्टर की भूमिका में दिखे थे जो हर बार पुलिस को अपली जिन्दगी की कुछ कहानिया सुना कर बच निकल जाता है अब इसकी हिंदी रिमेक में सैफ को पुलिस ओफिसर के किरदार में देखा जाएगा जबकि रितिक गैंगस्टर की भूमिका में दिखेंगे ये पहली बार होगा जब रितिक और सैफ एक साथ किसी फिल्म में नज़र आएंगे खबरों की माने तो इस फिल्म का एहम हिस्सा बन चुके सैफ ने इस फिल्म के लिए 12 करोण रुपे खर्च किये हैं रितिक के वर्क फ्रंट की बात करें तो उन्हें इस साल कई फिल्मों में देखा जा सकता है वो सूपर ही रो फिल्म कृश वोर को लेकर चर्चा में हैं ये फिल्म कृश फ्रेंचाइजी की चौती फिल्म होगी जिस में रितिक मुक्य भूमिका में दिखने वाले हैं इसके अलावा वे निर्देशक सिधार्थ आनन की फिल्म फाइटर में भी काम कर रहे हैं इस फिल्म में उनके साथ पहली बार अभिनेत्री दिपका पद को नजर आने वाली है, वो वार टू में भी दिखने वाले हैं